नमस्कार दोस्तों, kadians cooking में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं एक कटोरी सूजी से बहुत ही tasty नाश्ता, बहुत ही हेल्दी बनने वाला है। तो चलिए फटाफट अब हम शुरू कर लेते हैं। एक कटोरी हमें ले लेना है सूजी और ये वाली बारीक वाली जो सूजी होती है वो हमें ले लेनी है। और इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे आधी कटोरी दही। तो जितना भी आप ले रहे हैं सूजी उसका आधा आप डाल लीजिएगा दही और उसी के जितनी सूजी आपने ली है उसी बोल से आप मेजर कीजिएगा बाकी सारी चीज़ों को। तो इसमें मैंने अभी डाल दिया है एक कटोरी के करीब पानी। तो पानी आपको थोड़ा-थोड़ा करके ही डाल देना है, एक समय पे पूरा पानी नहीं डालना है। तो ये अभी बैटर अच्छा सा तैयार हो चुका है। तो बाकी जो पानी बचा है वो हम बाद में यूज़ करेंगे। तो ये अभी आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो बस इस टाइम पे अब हम ढक करके रख देंगे और इस पानी को यहीं पे रख लेते हैं। वैसे एक कटोरी सूजी के लिए उतना ही पानी लगेगा। और ढक करके मैंने इसे रख दिया है पंद्रह मिनट और तब तक मैं पालक को अच्छे से चॉप कर लूँगी। एकदम बारीक बारीक हमें चॉप कर लेना है। बहुत ही हेल्दी वाला नाश्ता बनने वाला है और स्पेशली बच्चों को, बड़ों को, सभी को ये काफ़ी पसंद आने वाला है। तो ये लीजिए, झटपट हमारी पालक भी तैयार हो चुकी है, अच्छे से बारीक बारीक चॉप हो चुकी हैं। तो अगर बच्चे नखरे करते ना, पालक नहीं खाते, तो इस तरीके से आप बना करके देंगे तो वो एंजॉय भी करेंगे और इस रेसिपी को बड़े ही मज़े से खाने भी वाले हैं। तो अभी आप देख सकते हैं जो बैटर है गाढ़ा हो चुका है। तो बाकी जो पानी बचा था वो हमने पूरा इसमें अभी डाल दिया है। तो ये लीजिए, अब ये बैटर अच्छा सा पतला हो गया है। तो इस कंसिस्टेंसी में ही हमें इसे तैयार कर लेना है। और इसमें अब हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। तो मैंने आधी छोटी चम्मच नमक डाल दिया है और पालक लगभग एक कटोरी के बराबर ही हो चुकी है, तो ये भी हम डाल देंगे। और इसमें हम डाल देंगे इनो। इनो बहुत ही अच्छा काम करता है, हर डिश को अच्छा सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनाने के लिए काम आता है। तो ये आधी चम्मच हम डाल देंगे इनो और इसके बाद में मिक्स कर लेंगे। ये आपको हल्के हाथों से ही मिक्स कर लेना है और इसके बाद आप फटाफट ही अपे पैन को गर्म करने के लिए रख सकते हैं। आप दोस्तों चाहे तो इसकी इडली भी बना सकते हैं, लेकिन आज मैं इसके अप्पे बना रही हूँ। तो ये तवा मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और इसकी जो कैविटीज़ हैं, जो ये होल्स हैं, उसमें हम घी डाल देंगे। तो घी से बनाने वाले हैं ये नाश्ता, चाहे तो आप इसमें कुकिंग ऑयल भी डाल सकते हैं। और जब ये घी अच्छा गर्म हो जाएगा तो इसमें थोड़े-थोड़े सरसों के दाने ज़रूर से डालिएगा ताकि अप्पे बहुत ही tasty बने। और एक एक चम्मच हमें ये बैटर इस इनमें भर देना है। तो हर कैविटी में लगभग एक चम्मच के करीब हम इसमें डाल देंगे और ये जब फिल हो जाएगा तब हम इसे ढक्कन लगा करके लगभग तीन मिनट इसे पका लेंगे। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर लीजिएगा। और ये मेरा लोहे वाला अप्पे पैन है तो इसीलिए इसमें थोड़ा सा घी मुझे एक्स्ट्रा डालना पड़ता है। तो अगर आपके पास नॉन स्टिक वाला है तो घी थोड़ा सा कम ही डालिएगा।
और ये देखिए बहुत ही इजीली इसका जो साइड है ये हम टर्न कर लेंगे। एक चम्मच की मदद से इसके साइड्स को पहले लूज़ कर लें और फ्लिप कर लें और वापस से दूसरी साइड भी हम ढक करके पकाएंगे। तो दूसरी साइड ज़्यादा देर टाइम नहीं लगने वाला है, दो मिनट के अंदर ही ये तैयार हो जाएगा। तो कुल आपको एक बैच के अप्पे तैयार करने के लिए पाँच से छः मिनट ही लगते हैं। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ही इजीली ये अब इन कैविटी से निकल के आ गए हैं। तो ये हमारा एक बैच तो हो गया है तैयार। तो दूसरे बैच के लिए सेम प्रोसेस आपको रिपीट कर लेना है। थोड़ा सा घी डालें और इसके बाद में इनमें थोड़े-थोड़े सरसों के दाने भी हम डाल देंगे और ये जब अच्छे से स्प्लटर हो जाए, सिक जाएंगे, तब हम बैटर को इसमें डाल देंगे। तो है ना बहुत ही आसान रेसिपी और ये बहुत ही क्विकली बन जाती है, बहुत ही tasty recipe है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जब भी आपका इवनिंग में या मॉर्निंग में कुछ भी नाश्ता बनाने का मन करे तो ये वाली रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और ढक करके हम इसे इसी तरीके से पका लेंगे और बस इसके साइड्स को लूज़ कर देंगे। अगर ना हो तो वापस से ढक करके पका लें। और ये देखिए अब इजीली इसका साइड टर्न हो रहा है। तो बस हल्के से चम्मच आप घुमाएंगे तो ये साइड इसका निकल आएगा और इसका साइड को हम फ्लिप कर लेंगे। तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही tasty है और हरी चटनी के साथ, सॉस के साथ बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो ये आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से राइज हुए हैं। तो जब भी हम अपनी रेसिपीज़ में इनो को डालते हैं तो बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी हमारी रेसिपी बनती है। तो इसी तरीके से ये भी बहुत ही सॉफ्ट बनी है। और अगर घर पे इनो ना हो तो बेकिंग सोडा भी आप डाल सकते हैं, सेम आधी चम्मच वाली क्वांटिटी में। और ये देख सकते हैं ये कितने सॉफ्ट बने हैं। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि वो भी इस आसान और हेल्दी वाली रेसिपी को, नाश्ते को घर पे बना सके। चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरह की आसान और अच्छी अच्छी वीडियोस आप देख सकें।
तो फ्रेंड्स अगर आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा।